बहुत सारे स्टुएंट पुछते हैं कि IPS बनने में कितना पैसा लगता है? कितना खर्च हैगा IPS बनने में? मैं एक बहुत गरीब फैमिली से हूँ, मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, मेरे पैरेंट्स के पास पैसे नहीं है, मैं कैसे IPS बन सकता हूँ? अगर आपके भी मन में ये सारे सवाल है तो तोस्तों ये वीडियो आप अंत तक देखिए आपकी सारी टेंशन इस वीडियो को देखने के बाद दूर हो जाएगी इसलिए पर इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा मेरा नम है आयूस और आप देख़े हैं आयो सरी ने यूटूब चैनल चले वीडियो को शुरू करते हैं देखो गज़ आईपियस बहुत सरे इस डुएंट का सपना होता है कि वो पढ़ाई लिखाय करके आईपियस ऑफिसर बने खुद का नाम रोसन करे अपने फैमिली का नाम रोसन करे अपने गाउं का नाम रोसन करें लेकिन बहुत सारी चीजे ऐसी होती हैं जो कि उनको नहीं सही से पता होती हैं और इसकी वज़े से उनके मन में बहुत सारी दुएधा होती हैं बहुत सारी कोस्टन्स होते हैं जिनका उनको जवाब नहीं मिल पता और मेरी हमेशा ऐसी कोसिस रहती है कि मैं अपने जो गाओं से पढ़ हुए हैं, जो हिंदी मेडियम से पढ़ हुए हैं, क्या वो IPS बन सकते हैं कि नहीं बन सकते हैं, तो देखो बैज, सबसे पहले जान लेते हैं, कि IPS बनने के लिए आपको कितनी qualification चाहिए, यानि कि आपको कम से कम कितनी आपकी पढ़ाई पूरी होनी तो आपको अपनी graduation complete करने पढ़ेगी, graduation मतलब कि class 12 के बाद जो आपके पढ़ाई होते हैं college में, जो कि B.A.B.C., B.T.E.C., M.A.B.C.A. सारे course होते हैं, इसी को graduation कहा जाते हैं, तो आपको अपनी graduation complete करने पढ़ेगी, उसके बाद आप eligible हो जातो IPS officer बनने के लिए, देखो ये आपकी minimum requirement है, क्या कि आपको अपनी graduation complete करने पढ़ेगी, अब कितना पैसा लगता है, ये depend करता है, आपके उपर कि आप कितना पैसा लगाना चाहते हो, देखो गज, मैं clear बता रहा हूँ, IPS के लिए जो form आता है, UPSC civil services का, उसमें आपको 100 रुपे form apply करने के लगते हैं, और female और SCST category के लिए 0 रुपे लगता है, यानि कि उनको 100 रुपे भी नहीं देना होते हैं, और जो general OBC candidate होते हैं, मेल में उनको 100 रुपे लगते हैं, इसके अलावा आपको एक भी रुपया देने की जरूत नहीं है, अगर आप लगाना चाहो तो लाखो रुपे लगा सकता हो, अगर अपने ही लगाना चाहो तो आपको एक रुपे भी लगाने की जरूत नहीं है, कहने का मतलब है कि आपको IPS बनने है, तो आप तयारी करोगे न उसके लिए भाई IPS बनने के लिए, तो आप तयारी कैसे करोगे, आप खुद से भी तयारी कर सकते हो, आप किसी कोचिंग म तो क्या खर्चाएगा उसका आपको कुछ बुक्स करीदने पड़ेगी उसका जो खर्चाएगा और ऐसा भी तो है नहीं कि बुक्स बहुत जादा लाग रुपे में मिलती है जरूर नहीं कि आप नई बुक्स लेकर हैं पढ़ाई करें आप सेकेंड हैंड बुक्स लेकर ऐसे है ने कोचिंग फिजदने की लेकिन मेरे दोस्त ऐसा बिलकुल भी नहीं है बहुत सारे ऐसे स्टुडेंट है बहुत सारे ऐसे केंडिडेट हैं जिन्होंने सेल्फ स्टडी करके यूपीश्ची का एक्जाम क्लियर किया और आज एक IPS ऑफिसर है रहाई साब बिलकुल भी मत सोचे कि आप गरीब परिवार से है तो आप IPS नहीं बन सकते है IPS बनने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा लगता है ऐसा कुछ भी नहीं है दूसरी चीजी है कि कई बार एस्टुडेंट को कई साल तक त्यारी करने पड़ती है मान लिजे कि आप कहीं बड़े सहर में जाके त्यारी कर रहे हो तो आप एक साल रहे हो दो साल रहे हो तीन साल आप त्यारी कर रहे हो तो आपको किराय देना है रूम का आपको खाने का खर्च है रहने का खर्च और भी आपके कुछ परसनल खर्च हो सकते हैं अगर आप किसी कोचिंग में रह रहे हो तो हर सल उसकी फीस से तो ऐसे तो खर्च आप जोड़ोगे तो बहुत ज्यादा हो सकता है लेकिन बहुत सारे एंसे हैं जो कि करते हैं खुछ से पढ़ाई करते हैं और आजकल तो नेट पे सब कुछ एवेलेवल है यूटूब पे बहुत सारी वीडियो जो कि आप फ्री में देख सकते हो आपको उसके लिए एक भी रूपे देने की जोतनी है तो टोटली डिपेंड करता है आपके उपर कहने का मतलब है कि अब जितना खर्च करना चाओ खर्च कर सकते हो तो इस वीडियो में बस मेरे कहने का मतलब इतना ही है कि कितना पैसा खर्च होता है इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है लेकिन हाँ इतना जरूर है कि अगर कोई हिंदी मेडियम चात्र है गरीब परिवार से चात्र है तो वो तो मुझे उम्मिद है कि आपको समझ में आगया होगा कि किता खर्चाता है, किता पैसा लगता है, अगर आप कोई वीडियो पसंद ये इस वीडियो को प्लिजि लाइक कर दीजिए, वीडियो को सेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करद के कि आप कोई वीडियो कैसे लगे अब सभी ने इस वीडियो को देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद